नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शमी कीर्तनी और मैं आप लोग का स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल ak success में। दोस्तों आज हम train का पार्ट सिक्स देखने वाले हैं जिसमें कुछ अलग क्वेश्चंस करेंगे। यदि आप पार्ट वन से फाइव तक नहीं देखा है जरूर देख लीजिएगा, उससे आपका पूरा बेसिक क्लियर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब जैसे कि ये दोस्तों पहला क्वेश्चन है जिसमें क्या दिया है, दो रेलगाड़ी किसी बिंदु, यहाँ पे क्या बोल रहा है, दो रेलगाड़ी है किसी बिंदु से क्रमशः साठ किलोमीटर प्रति घंटा तथा पचास किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से विपरीत दिशा में जा रही है। ठीक है, दोनों क्या है, विपरीत दिशा में चलना प्रारंभ करती है। तो एक घंटा पंद्रह मिनट के बाद दोनों रेलगाड़ी के बीच की दूरी ज्ञात करें। ठीक है, अच्छा समझिएगा, कोई बिंदु है P, हमने माना कोई बिंदु P है, यहां से दोनों रेलगाड़ी क्या है, ऑपोजिट डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में जाना प्रारंभ करती है। ठीक है, यहां से एक इधर एक इधर। ठीक है, आप क्या बोल रहा है, जो है दो रेलगाड़ी किसी बिंदु से क्रमशः साठ किलोमीटर और पचास किलोमीटर, हम मानते हैं इधर जो रेलगाड़ी जा रही है वो कितना, साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रही है और इधर जो जा रही है वो पचास किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से जा रही है। ठीक है, ये हो गया। आगे क्या दे, देख पूछ रहा है कि एक घंटा पंद्रह मिनट। अब थोड़ा यहां से समझिएगा, एक घंटा जो पंद्रह मिनट है इसको पूरा घंटे में बदलने के लिए क्या करेंगे, एक तो पूरा घंटा है, एक घंटा है और पंद्रह मिनट है, पंद्रह मिनट। अब पंद्रह मिनट को घंटे में बदलने के लिए क्या करेंगे, एक घंटे में कितना मिनट होता है, एक घंटे में साठ मिनट होता है। तो एक घंटे में जब सात मिनट होता है तो क्या करेंगे, पंद्रह भागे साठ कर देंगे, पंद्रह भागे साठ, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौको साठ, मतलब एक बटे चार एक आ जाएगा घंटा। ठीक है, अब देखिए एक घंटा पहले से है और इतना हमें ऐड करेंगे तो वन प्लस एक बटे चार, तो आप क्या करेंगे, चार कम चार और एक पाँच, पाँच बटे चार घंटा। तो ये हमारा हो गया टोटल कितना समय है वो हमें पता चल गया, पूरा घंटे में आ गया। ठीक है, समझ में आया दोस्तों यहाँ तक। अब हमें क्या करना है, हमें बेसिक फॉर्मूला पता है क्या होता है, S equal to T D, मतलब एस टी डी हमारा चाल बराबर दूरी बटे समय। अब हमें क्या क्या पता है, चाल पता है, समय पता है, दूरी निकालना है कि क्या बोला है, दोनों train दोनों रेलगाड़ी के बीच की दूरी ज्ञात करें, मतलब एक घंटा पंद्रह मिनट में दोनों कितना दूरी तय करेगा वो निकालना है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी जो भी तय करेगा, ठीक है, वो निकालना है। अब वो क्या हो जाएगा, distance is equal to speed into time. तो स्पीड हमारा क्या है, देखिए दोनों विपरीत दिशा में जा रहा है तो हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे, मतलब साठ प्लस पचास, साठ प्लस पचास दूरी इंटू टाइम कितना है, पांच बटे चार, तो पांच बटे चार का गुना कर देंगे तो यहां से कितना आ जाएगा, साठ प्लस पचास एक सौ दस, एक सौ दस गुने पांच बटे चार, दो दूनी चार, इसको और छोटा कर लीजिए, दो पंजे दस, एक बचा दो पंजे दस, तो पचम पाँच से पचपन को गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, पचम पच्चीस, हसीला दो, पचम पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर बटे दो हो जाएगा। इससे इसको भाग देंगे, दो एक कम दो, दो तिया छः, एक आया दो सत्ते चौदह, एक बचा दो पंजे दस, मतलब एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच ये क्या आ जाएगा दोस्तों, किलोमीटर। समझ में आया? क्योंकि देखिए ये जो हमारा चाल था वो क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा में, और ये जो है घंटा और मिनट में था, तो उसको हमने किस में चेंज कर दिया, सिर्फ घंटे में चेंज कर दिया, तो हमारा क्या आ गया, किलोमीटर में आ गया दूरी। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, क्या पूछा देखिए, एक रेलगाड़ी सुबह सात बजे, यहाँ क्या बोल रहा है, सुबह सात बजे चंडीगढ़ से दिल्ली, चंडीगढ़ से दिल्ली मतलब सी एच डी चंडीगढ़ और डी एल आई दिल्ली, ठीक है। अब ये क्या है, चंडीगढ़ से दिल्ली की ओर चलना प्रारंभ करती है, मतलब एक रेलगाड़ी जो है चंडीगढ़ से दिल्ली चलना प्रारंभ करती है कितने बजे, सात बजे, ठीक है, सात बजे चलना प्रारंभ करती है। उसी समय दूसरी रेलगाड़ी जो है दिल्ली से चंडीगढ़ की ओर चलती है, दिल्ली से चंडीगढ़ इधर जाती है एक रेलगाड़ी। दोनों रेलगाड़ी की गति साठ किलोमीटर तथा अस्सी किलोमीटर हो तो तो साठ किलोमीटर इसका मान लेते हैं हम साठ किलोमीटर प्रति घंटा, और ये जो है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा से चलना प्रारंभ करें तथा पूर्वाह्न दस बीस दस बजकर बीस मिनट पर एक दूसरे से मिलती है। अब क्या हुआ, सात बजे यहाँ से भी क्या है सात बजे चलना प्रारंभ करती है, और दोनों कितने बजे, दस बजकर बीस मिनट ए एम, ये क्या है दोस्तों ए एम, ठीक है, दस बजकर बीस मिनट पर एक दूसरे से मिलती है। पूर्वाह्न मतलब दोपहर से पहले दोस्तों, ये ध्यान रखना है, और अपराह्न मतलब क्या हो जाएगा, दोपहर के बाद का, ठीक है। तो पूर्वाह्न दस बजे दस बजकर बीस मिनट में मिलती है। तो दोनों स्टेशन के बीच की दूरी निकालना है। तो आप देखिए इस हमारा basic formula S T D, अब यहाँ से क्या हमें निकालना है दूरी, तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा S into T, S into T. तो स्पीड तो हमें पता है दोनों की स्पीड साठ किलोमीटर और अस्सी किलोमीटर। अब हमें चाहिए क्या, समय चाहिए। समय अभी एग्जैक्ट कितना घंटा है वो हमें नहीं पता है, तो हम निकाल लेते हैं कैसे। ये दोनों का मिलने का मान लीजिए यहाँ पे मिलता है कितने बजे मिलता है, दस बजकर बीस मिनट पे। तो हम दोनों क्या है सात बजकर सात बज सात बजे चलना प्रारंभ करती है दोनों, तो कितना घंटे बाद मिलेगा, दस बजकर बीस मिनट और सात बजकर जीरो जीरो मिनट। अब यहां से कितना हो जाएगा, जीरो टू और तीन, मतलब तीन घंटा बीस मिनट में दोनों एक दूसरे से मिलेगी, ठीक है, तीन घंटा बीस मिनट में एक दूसरे से मिलेगी। हमें क्या निकालना था, तीन घंटे बीस मिनट में वो कितना दूरी तय कर रहा है वो निकालना है, तो डिस्टेंस हमें आ जाएगा। अभी हमें टाइम भी पता चल गया वो कितना है, तीन घंटा बीस मिनट। अब यहाँ ध्यान दीजिए तीन घंटा है और ये क्या है बीस मिनट है, तो मिनट को भी हम घंटे में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, साठ से भाग देंगे, तो यहाँ से आ जाएगा दो तिया छह, एक बटे तीन घंटा। तो छह तीन के साथ जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, तीन तिया नौ और एक दस, दस बटे दस बटे तीन घंटा। ये आ गया हमारा क्या टोटल टाइम, वो घंटे में आ गया, मतलब तीन घंटा बीस मिनट को हम बोल सकते हैं दस बटे तीन घंटा। तो यहाँ से हम क्या कर देंगे, डिस्टेंस बराबर स्पीड हमारा कितना है, स्पीड हो जाएगा, दोनों विपरीत दिशा में जा रही है तो कितना हो जाएगा साठ प्लस अस्सी गुणे कितना हो जाएगा, टाइम कितना है हमारा दस बटे तीन, दस बटे तीन। तो यहाँ से कितना हो जाएगा आठ आठ छः छः बारह तेरह चौदह, एक सौ चालीस इंटू दस बटे तीन। अब तीन से इसको भाग दे दीजिए, तीन चौको बारह, दो बचा तीन छंग अठारह पॉइंट सिक्स सिक्स, इस तरह रिपीट होता रहेगा। तो यहाँ से हम दस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, four six six point six six, ये क्या आ गया हमारा किलोमीटर, इतना किलोमीटर। मतलब दोनों के बीच की, दोनों स्टेशन के बीच की दूरी कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा चार सौ छियासठ पॉइंट सिक्स सिक्स किलोमीटर। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से समझिएगा। सबसे पहले वीडियो को पॉज करके आप खुद से करने की कोशिश करिए, देखिए आपका सही होता है कि नहीं, फिर इसको चालू करके देखिए कि कैसे करता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला है, अपहरण। अपहरण मतलब क्या है दोस्तों, पी एम सात बजे, ठीक है, सात बजे मतलब अपहरण क्या है, दोपहर के बाद की बात कर रहा है, ठीक है। और पूर्वाहन मतलब क्या होता है, दोपहर के पहले, मतलब बारह बजे के पहले, और पी एम मतलब बारह बजे के बाद, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है, सात बजे एक रेलगाड़ी पटना से दिल्ली की ओर चलती है। अच्छे से समझिएगा, ये है पटना, ये है दिल्ली। अब एक रेलगाड़ी जो है सुबह सात बजे, यहाँ से जो है सुबह सात बजे चलना प्रारंभ करती है पटना से दिल्ली की ओर, तथा अपहरण पांच बजकर मतलब इतने पी एम शाम के पांच बजे, ठीक है, पांच बजकर तीस मिनट। दूसरी रेलगाड़ी दिल्ली से पटना, मतलब यहां से जो रेलगाड़ी चलती है दिल्ली से पटना की ओर, वो कितने बजे चलती है, पांच बजकर तीस मिनट में चलती है। यदि दोनों रेलगाड़ी की चाल क्रमशः अस्सी किलोमीटर, मतलब पहली रेलगाड़ी का चाल कितना बोल रहा है, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, और दूसरी रेलगाड़ी की चाल बोल रहा है सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा हो, तथा दोनों स्टेशन के बीच की दूरी, अब दोनों स्टेशन के बीच की दूरी दे दिया गया है, वो कितना है दोस्तों, पटना से दिल्ली तक की दूरी दे दिया है एक हजार पचास, ठीक है, एक हजार पचास किलोमीटर, ये दूरी पता है। अब क्या बोला है, दोनों रेलगाड़ी किस समय एक दूसरे से मिलेगी। अब बोल रहा है कि दोनों रेलगाड़ी जो है ये जो चलना प्रारंभ किया किस समय एक दूसरे से मिलेगी। मान लीजिए इस पॉइंट में कहीं मिलना मिलती है तो यहाँ तक मिलने में कितना समय लगेगा वो पूछा है, ठीक है। किस समय मतलब किस समय मतलब कितने बजे, किस समय एक दूसरे से मिलेगी मतलब कितने बजे एक दूसरे से मिलेगी। यह भी ज्ञात करे पटना से आने वाली रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी से मिलने से पहले कितनी दूरी तय करेगी। मतलब जो है पटना से आने वाली रेलगाड़ी, ये रेलगाड़ी यहाँ से जिस पॉइंट में एक दूसरे से मिलेगी, इस यहाँ से यहाँ तक मिलने से पहले कितना दूरी है वो निकालना है, ठीक है दोस्तों, समझ में आया। पूरा चीज क्वेश्चन में दिया रहता है, आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ेंगे और पॉइंट टू पॉइंट करेंगे तो आधा क्वेश्चन तो यहीं सॉल्व हो जाता है, ठीक है। अब देखिए ये रेलगाड़ी चल रहा है कितने बजे, सात बजे, ये चल रही है पांच बजे। तो हम क्या करेंगे, दोनों रेलगाड़ी को सात बजे चलाने की स्टार्ट कोशिश करेंगे। तो सात बजकर सात बजे दोनों को चलाएंगे। तो देखिए ये पांच बजे चलना स्टार्ट हुआ, पांच छह आधा घंटा, फिर छह और सात, मतलब कितना, यहाँ एक घंटा तीस मिनट पहले स्टार्ट हुआ कौन सा, दिल्ली से जो चल रही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ जब हम घंटे से घंटे को घटाते हैं तो यहाँ थोड़ा आप ध्यान रखिए कैसे घटाना है। देखिए सात बजे एक चलना स्टार्ट हुआ, सात बजे दूसरी रेलगाड़ी कितना पांच बजे पहले चलना स्टार्ट हुआ। अब ये चीज हमने जो क्लॉक का मिरर इमेज था उसमें हमने ये डिस्कस किया था कैसे घटाते हैं। देखिए यहाँ तीस है, यहाँ जीरो जीरो है, इससे तो घटेगा नहीं, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, बोरो लेंगे। कितना बोरो लेंगे दोस्तों, यहाँ से पूरा एक घंटा मतलब साठ आ जाएगा, साठ मिनट इधर आ जाएगा, तो यहाँ कितना बचेगा छः, ठीक है। एक घंटा बोरो चला गया तो साठ इधर चला गया, तो यहाँ कितना बचा छः। अब यहाँ से घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा तीस, और इधर से पांच और कितने होने पे छः, एक घंटा तीस मिनट, ठीक है। मतलब एक घंटा तीस मिनट पहले चलना प्रारंभ किया दिल्ली से पटना की ओर। यहां तक समझ में आया। अब हमें बेसिक फॉर्मूला क्या है दोस्तों, S equal to T D, मतलब एस टी डी, चाल बराबर दूरी बटे समय। यहां से हमारा क्या आएगा, हमें समय पता है, चाल पता है, तो दूरी निकाल सकते हैं। तो D equal to S into T, तो S हमारा कितना है सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा गुणे समय कितना है एक घंटा तीस मिनट। अब एक घंटा तीस मिनट को करीब पूरा घंटे में चेंज करेंगे, एक तो पूरा घंटा है, तीस को घंटे में चेंज करने के लिए तीस बटे साठ का मल्टीप्लाई करेंगे, भागे करेंगे, यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल, तीन दूनी छः, एक बटे दो। अब इसमें एक प्लस एक बटे दो करेंगे तो दो एक कम दो और एक तीन, तीन बटे दो, तो यहाँ घंटा कितना आ जाएगा तीन बटे दो। दो से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा पैंतीस, और पैंतीस से तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ पाँच किलोमीटर। मतलब सात बजे के पहले जो दिल्ली से चलना प्रारंभ करती है वो एक सौ पाँच किलोमीटर दूरी तय कर चुकी होगी ऑलरेडी, ठीक है। अब हम निकाल सकते हैं, अब दोनों सात बजे स्टार्ट होती है, इसका मतलब हम इतना छोड़ दिए, एक सौ पाँच किलोमीटर छोड़ दिए। अब यहाँ कितना बज गया, सात बज गया। अब सात बजे क्या हुआ, दोनों जैसे कि अभी पहले क्वेश्चन था उसी तरह सात बजे दोनों train एक दूसरे की ओर चलना प्रारंभ करती है। तो यहाँ से एस टी डी हमें पता है, चाल पता है, और क्या पता है हमारे दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक चाल पता है और दूरी पता है, तो हम निकाल सकते हैं। तो दूरी कितना है वो देख लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक सौ पाँच किलोमीटर चलने के बाद तो कितना हो जाएगा one zero five zero minus कितना एक सौ पाँच, तो यहाँ से आ जाएगा पाँच होने पे दस, हसीला एक चार नौ, नौ सौ पैंतालीस किलोमीटर। मतलब अब नौ सौ पैंतालीस किलोमीटर बचा। अब नौ सौ पैंतालीस किलोमीटर में कितना, दोनों सात बजे चलना प्रारंभ करते हो। तो यहाँ से आप निकाल सकते हो, टाइम निकाल सकते हो, टी इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्तों, दूरी कितना है नौ सौ पैंतालीस किलोमीटर और चाल कितना है दोस्तों सत्तर प्लस अस्सी, तो सात दिन चौदह और एक पंद्रह, एक सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा। अब इसको और छोटा कर दीजिए, पाँच तिया पंद्रह तीस हो जाएगा, पाँच कम पाँच, चार बचा पाँच अट्ठे चालीस, पैंतालीस, पाँच नम पैंतालीस, तीन दहम तीस, और तीन से इसको भाग देंगे तीन छंग अठारह और तीन तिया नौ, सिक्सटी थ्री बटे दस क्या आ गया, ये हमारा घंटा आ गया। <clears throat> अब हम इसको सिक्सटी थ्री बटे दस घंटा है तो इसको घंटा और मिनट में चेंज कर लेते हैं, तो कितना आ जाएगा सिक्स सही, कितना आ जाएगा सिक्स सही तीन बटे दस घंटा। अब इसको घंटा और मिनट ये जो है बटे में है घंटा, इसको हम नंबर में लाने के लिए क्या करेंगे, इसको साठ का मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें, तो कितना आ जाएगा, साठ का मल्टीप्लाई दस छः साठ और छः त्रिक अठारह, मतलब छः घंटा छः घंटा अठारह मिनट। अब ये हमारा आ गया क्या है, छः घंटा अठारह मिनट, मतलब दोनों रेलगाड़ी छः घंटा अठारह मिनट बाद एक दूसरे से मिलेगी। अब दोस्तों छः घंटा अठारह मिनट बाद मिलेगी जो, वो कितने बजे के बाद, सात बजे के बाद। तो सात प्लस छः घंटा अठारह मिनट, छः घंटा अठारह मिनट को हम ऐड कर देंगे, तो सात बजे के बाद छः घंटा अठारह मिनट कितना हो जाएगा, सात और छः कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ से सात छः छः बारह और एक तेरह, तेरह बजकर अठारह मिनट, तेरह बजकर अठारह मिनट। तो तेरह बजकर अठारह मिनट मतलब कितना, एक बजकर अठारह मिनट, मतलब दोनों train एक दूसरे से कितने बजे मिलेगी, एक बजकर अठारह मिनट। तो पहला क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। यहाँ पे क्या पूछा था, दोनों रेलगाड़ी किस समय मतलब कितने बजे एक दूसरे से मिलेगी, यहाँ तक हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, आगे क्या पूछा है, तथा यह भी ज्ञात करें कि पटना से आने वाली रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी से मिलने से पहले कितना दूरी तय करेगी, मतलब यहाँ जिस पॉइंट में ये मिल रहा है उससे पहले कितना दूरी तय करेगी। तो हमें क्या चाहिए, डिस्टेंस चाहिए। तो d बराबर क्या होता है, S into T, S into T, यही होता है, d equal to S into T। Speed into समय होता है दोस्तों, ये समझ में आया। अब यहां से देखिए स्पीड इंटू समय, ये हमारा क्या होगा, डिस्टेंस होगा, कितना दूरी तय करेगा वो यहां से निकलेगा। तो यहां से कितना आ जाएगा distance, d equal to speed हमारा कितना है दोस्तों अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा इंटू समय, घंटा चाहिए। अब घंटा देखिए छह घंटा कितना अठारह मिनट बाद एक दूसरे से मिल रही है, तो मतलब क्या हुआ, ये train जो पटना से चल रही है वो कितने घंटा तक चला, छह घंटा अठारह मिनट तक चला, तो एक दूसरे से मिल रही है। तो समय हमें पता है तो हम दूरी निकाल सकते हैं। तो छह घंटा अठारह मिनट जो था वो किस कितने घंटे के बराबर था, ये सिक्सटी थ्री बटे दस, ये समझ में आया, सिक्सटी थ्री बटे दस, सिक्सटी थ्री बटे दस, जीरो से जीरो कैंसिल, आठ का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो दूरी आ जाएगा, आठ त्रिक चौबीस हासिल है दो, आठ छंग अड़तालीस और दो अड़तालीस उनचास पचास, पाँच सौ चार किलोमीटर। मतलब मिलने से पहले वो कितना दूरी तय करेगी, यहां से यहां तक की जो दूरी है जहां पर मिल रही है वो कितना है, पाँच सौ चार किलोमीटर। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और दोस्तों चौथा क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, दो रेलगाड़ी की चाल का अनुपात दे दिया है पांच अनुपात चार। अब चाल का अनुपात दे दिया है कितना, पांच अनुपात सॉरी पांच अनुपात तीन दिया है। दोनों रेलगाड़ी क्रमशः ए तथा बी स्टेशन से चलती है। अब दो रेलगाड़ी है, एक स्टेशन ए है एक बी है। अब दोनों रेलगाड़ी जो है एक स्टेशन ए से चलना प्रारंभ करती है और एक स्टेशन बी से चलना प्रारंभ करती है।
एवं पी बिंदु पर मिलती है। तो हम मानते हैं कि पी बिंदु यहीं कहीं है, तो पी बिंदु पर मिलती है। दोनों यदि दोनों स्टेशन के बीच की दूरी दे दिया है साठ किलोमीटर। अब ए से बी बी ए से बी तक की दूरी है कितना, साठ किलोमीटर। तो पहली रेलगाड़ी कितनी अधिक दूरी तय करेगी ये निकालना है। अब ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए, पहली रेलगाड़ी जो है दूसरी रेलगाड़ी से कितनी अधिक दूरी तय कर रही है ये पूछा है। अब देखिए हमारा बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, एस टी डी, स्पीड बराबर चाल बराबर दूरी बटे समय। अब चाल का अनुपात दे दिया है और दूरी का अनुपात क्या होगा दोस्तों, दूरी देखिए चाल का अनुपात हमें पता है, अब दूरी निकालना है। दूरी क्या होता है, चाल के समानुपाती होता है, S is proportional to D. दोनों यदि समय को कांस्टेंट रखे तो S किसके प्रोपोर्शनल होता है, D के। ये सारा चीजें दोस्तों हमने जब हमने स्पीड वाला चैप्टर किया था, Speed Time And Distance, उसमें मैं ये सारा बेसिक चीजें एक्सप्लेन किया थी, आपने वो नहीं देखा है जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। क्योंकि ये जो है तीन चैप्टर है, train वाला, स्पीड वाला, Speed Time And Distance, और जो बोट वाला है, बोट एंड स्ट्रीम, ये तीनों क्या है एक दूसरे से लिंक्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो स्पीड है वो किसके, दूरी के समानुपाती होता है यदि टाइम जो है कांस्टेंट हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूरी को क्या हो जाएगा पांच अनुपात तीन हो जाएगा। इसके पहले हमने क्या देखा था, समय का यदि अनुपात निकाले तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यदि दूरी को कांस्टेंट माने तो क्या होता है, व्यतिक्रमानुपाती होता था। तो उसमें हम क्या करते थे, क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको इधर लिख देते थे, इसको इधर लिख लेते थे, तो क्या आ जाता था, समय का अनुपात, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखिए दूरी कांस्टेंट है, मतलब क्या है, यहाँ पे दूरी तो साठ किलोमीटर ही है। तो इस तरह से हमें करना है, ठीक है। ये बेसिक चीज आपको थोड़ा क्लियर करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये हमारा क्या आ गया, दूरी का अनुपात कितना हो गया, पांच अनुपात तीन। मतलब जो है यदि ए से पी पॉइंट तक पांच किलोमीटर है तो बी से पी पॉइंट तक कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन किलोमीटर, ठीक है। ये समझ में आया। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, दोनों स्टेशन के बीच की दूरी कितना है दोस्तों, साठ किलोमीटर, और टोटल दूरी क्या है, ये दोनों है टोटल दूरी, तो कितना हो जाएगा टोटल दूरी पांच प्लस तीन बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, यूनिट कंसेप्ट, ये हमने Ratio में डिस्कस किया है यूनिट कंसेप्ट। तो पांच प्लस तीन कितना हो जाएगा, आठ यूनिट, और आठ यूनिट कितने के बराबर है, साठ किलोमीटर के बराबर। तो एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, साठ बटे आठ, साठ बटे आठ हो जाएगा हमारा एक यूनिट बराबर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या पूछा था, पहली रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी जो है कितनी अधिक दूरी तय करेगी। तो पहली रेलगाड़ी कितना दूरी तय कर रहा है, पांच पांच यूनिट, और दूसरी रेलगाड़ी तीन यूनिट, तो कितना अधिक दूरी तय कर रहा है पहली रेलगाड़ी, दो यूनिट ज्यादा, पांच माइनस तीन करेंगे तो दो यूनिट ज्यादा आ रहा है। एक यूनिट बराबर कितना है, साठ बटे आठ, तो दो यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, साठ बटे आठ इंटू टू, दो चौको आठ, चार से इसको भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, चार कम चार पाँच छः दो चार पंजे बीस, मतलब पंद्रह किलोमीटर। जो है पहली रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी से कितना पंद्रह किलोमीटर अधिक दूरी तय कर रही है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग के समझ में आ गया होगा। यदि ये वीडियो आप लोग को पसंद आया है और आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिले और आपसे कोई भी ट्रिक कोई भी वीडियो मिस ना हो। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय हिंद, जय भारत।